Hello friends, welcome to my YouTube channel motivation nine info. आज हम अनुपात एवं समानुपात का पार्ट नंबर टू करेंगे। पार्ट नंबर वन में हमने Ratio and proportion के क्या बिल्कुल बेसिक बेसिक क्वेश्चन किए थे। आज हम पार्ट नंबर टू में भी ऐसे ही क्वेश्चन करेंगे, जैसे प्री शेयर के भी होंगे और कॉन्सेप्ट भी होंगे, जैसे हमने पार्ट नंबर वन में किए थे। शुरू करते हैं।
टाइप नंबर दो, टाइप नंबर एक में भी हमने अच्छे अच्छे सवाल किए जो कि प्रीवियस ईयर थे, ठीक है। सारे एक टाइप उस टाइप में जितने भी क्वेश्चन जिस तरह से भी आ सकते हैं हमने सब किए हैं, ठीक है। टाइप नंबर दो में हमारे आता है मीन प्रोपोर्शन, मीन प्रोपोर्शनल के क्वेश्चन आएंगे और थर्ड प्रोपोर्शन और फोर्थ प्रोपोर्शन के, ठीक है। तो अब मैं इसमें क्या है, किसी एक की वैल्यू निकालने दे, दे दी जाती है। जैसे कि अब इसका फॉर्मूला क्या था, कभी भी हमें कोई भी दो नंबर दे के ये आ जाए ना, मध्य अनुपात निकालो, ठीक है, मीन प्रोपोर्शन निकालो, तो इसका सीधा फॉर्मूला है रूट ए बी, ठीक है। क्या है, रूट ए बी। और ये हमें रटना नहीं है, रटना नहीं है, सीधा है। जैसे कि हमारे ये अनुपात है, ठीक है, ए अनुपात एक्स, एक्स अनुपात बी, ठीक है। अगर इसमें लिखा तो इसको क्या लिखेंगे हम, A by X is equal to में समान अनुपात ही है ये, एक्स बाई बी। एक्स की वैल्यू निकालनी है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे तो क्या आ जाएगा, x square is equal to में ए इंटू बी, मतलब कि ए बी। तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा, रूट ऑफ ए बी, ठीक है। सीधी वैल्यू क्या आ गई, रूट ऑफ ए बी। अगर मैं डायरेक्ट फॉर्मूला याद है तो सीधी वैल्यू निकल जाती है और सीधे क्वेश्चन आते हैं इसमें, ठीक है। रूट ऑफ ए बी करना, ठीक है। क्वेश्चन देखते हैं हम इस पर। जैसे ये क्वेश्चन है, छः और चौवन के बीच में मध्य अनुपातिक क्या होगा, छः और चौवन के बीच में मध्य अनुपात निकालना ना, ठीक है। तो क्या हो गया, एक्स एक्स बराबर में root of A B, A क्या हमारा छः है और बी क्या हमारा चौवन है, ठीक है। तो इनकी मल्टीप्लाई क्या इतना आ जाएगी, छः चौका चौबीस, हासिल दो, छः पंजे तीस और दो बत्तीस रूट, और बत्तीस रूट किसको होता है, अठारह का। तो एक्स बराबर कितना आ गया, अठारह। तो इसका राइट आंसर क्या आ गया, अठारह आ गया, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं हम इसमें। जैसे ये है सेकंड वाला क्वेश्चन, जीरो पॉइंट जीरो दो और जीरो पॉइंट बत्तीस के बीच में मध्य अनुपात निकालना है, ठीक है, मीन प्रोपोर्शन निकालना है। मैं रूट ऑफ ए बी, तो क्या आ गया, जीरो पॉइंट जीरो दो गुणा में जीरो पॉइंट बत्तीस, तो कितना आ गया, बत्तीस दूनी चौंसठ हो जाएगा। तो कितने के बाद पॉइंट आ जाएगा, दो के बाद पॉइंट ये है, दो के बाद ये, चार के बाद दो तीन चार पॉइंट यहाँ आ जाएगा, ठीक है। चौंसठ किसका होता है, आठ का होता है, और चार के बाद जीरो है तो इसका मतलब क्या है, ये बटे में ये है चार जीरो, ठीक है। रूट में से कितनी दो जीरो बाहर निकलेंगे तो मतलब दो पॉइंट बाहर निकलेंगे तो कितना आ गया, जीरो पॉइंट जीरो एट, ठीक है। तो राइट आंसर क्या आएगा, zero point zero eight, D answer आएगा इसका, ठीक है। सिंपली अगर हमें डायरेक्ट सीधा फॉर्मूला याद है तो हमारा आसानी से कर सकते हैं इसको। अगर हमारे फॉर्मूला याद नहीं है, जैसे पहले ही किया हमने, ठीक है, पहले क्या छः और चौवन था, ठीक है, मीन proportion निकालना, तो इसको क्या था, ये छः Ratio एक्स था, मीन proportion का मतलब तो ये हो गया एक्स Ratio चौवन था। जब भी ये आएगा छः बटे एक्स बराबर में एक्स बटे में चौवन, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे क्या बन जाएगा, एक्स स्क्वायर बराबर में यही बन जाएगा, ये वाला एक्स बराबर में क्या आ जाएगा, ये बन जाएगा। तो इससे क्या आएगा, अठारह ही आएगा आंसर हमारा। अगर किसी को रूट नहीं नहीं निकालने आते ना, वैसे तो याद होने चाहिए, पच्चीस तक तो कम से कम याद ही होने चाहिए, नहीं तो हमारी square root और रूट वाली वीडियो देख सकते हो आप playlist में जाके। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। मान लीजिए हमारा ये है, इस टाइप का क्वेश्चन आ जाए, हमें क्या निकालना है, इसका मीन proportion निकालना है, ठीक है। मीन proportion निकालना तो रूट ऑफ ए भी करेंगे अब इसको, तो क्या होगा, x बराबर में root of A B, A क्या हमारा ये पूरा तीन प्लस में रूट दो, बी क्या हमारा इंटू में बारह माइनस में रूट बत्तीस, ठीक है। तो रूट बत्तीस को कैसे लिखते हैं हम, बत्तीस को मान क्या लिखेंगे, सोलह गुणा में दो, सोलह दूनी बत्तीस, ठीक है। तो इस रूट में से क्या सोलह बार आएगा तो क्या आ जाएगा, चार आ जाएगा। तो रूट बत्तीस को हम चार रूट दो लिख सकते हैं। तो इसको हम पहले सिंप्लीफाई करते हैं, तो ये रकम ऐसे कैसी, तीन प्लस में रूट दो इंटू में तो बारह माइनस में चार रूट दो लिख सकते हैं रूट बत्तीस को हम, ठीक है। अब इसमें से क्या कॉमन है, चार कॉमन है, तो चार कॉमन ले लेते हैं, तीन प्लस में रूट दो इंटू में चार बार कॉमन ले लिया, तो यहाँ क्या क्या बचेगा, तीन माइनस में रूट दो, ठीक है। अगर अब इसमें चार है, चार का रूट तो क्या आ गया, दो आ गया, दो तो बाहर आ गया, ठीक है। तो क्या बच गया हमें, यही बच गया हमारा तीन प्लस में रूट दो, तीन माइनस में रूट दो, ठीक है। अब देखो ये हमारी एक बार नेक्स्ट पेज पे लिख लेते हैं, यही थी हमारी रकम। तो क्या है पीछे, तो अब देखो इसमें एक फॉर्मूला दिखा है, एक रकम प्लस में है और वही रकम माइनस में है। तो मैं अलजेब्रा में एक फॉर्मूला होता है हमारा, तो क्या होता है, ए प्लस बी इंटू में ए माइनस बी, ठीक है, A plus B A minus, तो क्या होता है A square minus B square, A square minus B square, वही लगा देंगे हम इसमें फॉर्मूला। तो क्या आ जाएगा, ए कितना हमारा तीन है, तो क्या तीन का स्क्वायर नौ माइनस में इसका दो का स्क्वायर, रूट दो का स्क्वायर दो आ जाएगा, क्योंकि square root से square root आ जाएगा, तो क्या आ जाएगा दो रूट सात, ठीक है। तो इसका क्या आंसर आएगा, राइट आंसर दो रूट सात। तो इस तरह भी क्वेश्चन अगर आ जाते हैं तो हम आसानी से कर सकते हैं। अच्छा क्वेश्चन था ये भी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। नेक्स्ट हमारा थर्ड proportion, तृतीय अनुपाती, ठीक है। अगर हमारा तृतीय अनुपात निकालना हो तो सीधा निकाल सकते हैं हम एक्स इक्वल टू में बी स्क्वायर बाई में ए, ठीक है। तो तृतीय अनुपात के कैसे लिख सकते हैं, मान लीजिए हमारा थर्ड अनुपात है ना, तृतीय अनुपात है, थर्ड proportion है, तीसरा नंबर निकालना A by A ratio B equal to समानुपाती बी Ratio एक्स, ये है, ठीक है। मतलब कि ए बाई में बी is equal to में बी बाई में एक्स, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा हमारा बी स्क्वायर बाई में ए, ठीक है। अगर किसी को डायरेक्ट फॉर्मूला नहीं याद आता बी स्क्वायर बाई में ए, ठीक है, ऐसे निकाल सकते हैं हम फॉर्मूले को भी, ठीक है, रटने की जरूरत नहीं होती। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं इस पर। अब जैसे ये क्वेश्चन है सोलह तथा चौबीस का तृतीय अनुपात ही निकालना है, ठीक है, थर्ड proportion निकालना है, तो क्या आता है एक्स बराबर में एक्स बराबर में बी स्क्वायर बाई या b into b by a, एक ही बात है, ठीक है। बी क्या होगा हमारा चौबीस हो गया, चौबीस गुणा में चौबीस गुणा में सोलह, ठीक है, चौक चौक चार छः चौबीस, चौक चौक सोलह, चार छः चौबीस, तो छः छः छत्तीस, तो राइट आंसर कितना आ गया छत्तीस आ गया, आसानी से निकल गया। ये तो मैं जब फॉर्मूला याद है बिल्कुल आसानी से निकल जाते हैं और एग्जाम में आते हैं इन पे क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, नेक्स्ट हमारा ये थर्ड अनुपात निकालना मैं, इसमें क्या तो बी स्क्वायर बाई, ठीक है, तो हम इसको भी कैसे निकालेंगे, एक्स बराबर बी स्क्वायर बाई, तो इसका स्क्वायर लिखेंगे हम एक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर, इसका क्या हो जाएगा स्क्वायर हो जाएगा, बाई में ए कितना हमारा ये है एक्स बाई वाई प्लस में वाई बाई एक्स, ठीक है, इक्वल टू में, तो इसके square root से स्क्वायर कर देगा तो क्या आ जाएगा ये एक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर डिवाइड बाई, इनका एल सी एम लेंगे तो एल सी एम क्या आ गया इसमें एक्स वाई आ जाएगा, ठीक है, इनकी क्रॉस मल्टीप्लाई इसके एक्स करेंगे तो एक्स स्क्वायर प्लस में ये क्या होगा हमारा वाई स्क्वायर, ठीक है। तो इसके बाद क्या आएगा, ये देखो सेम है, ये तो कैंसिल हो गया और ये ऊपर चला जाएगा, ठीक है, तो इसके बटे में भी एक लगा के ये ऊपर चला जाए तो इसका आंसर क्या आएगा एक्स वाई। तो थर्ड अनुपात कितना आएगा इसका एक्स वाई आ जाएगा, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन भी हम थर्ड अनुपात के ऐसे ऐसे ही कर सकते हैं भाई। फॉर्मूला वही हमारा बी स्क्वायर बाई ए, ये ए हो गया, ये बी हो गया हमारा, ठीक है, पहले वाला ए, दूसरे वाला बी, तीसरे वाला सी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम इसमें, मान लीजिए हमारा फोर्थ proportion निकालना हमें, चतुर चतुर्थानुपात निकालना है, तीन राशि दे रखी है हमें, अगर हमें ए ए Ratio बी Ratio समानुपात सी बाई में एक्स, ठीक है। फोर्थ proportion निकालना ना, एक दो तीन, चौथा निकालना है, ठीक है। तो क्या क्या लिखेंगे हम इसको, A by B is equal to में C by X, cross multiply करेंगे, एक्स बराबर क्या आ जाएगा बी इंटू सी बाई में ए, ठीक है, बी सी बाई में ए। हम इसको डायरेक्ट याद करेंगे, बी सी बाई में ए किसका फॉर्मूला होता है, फोर्थ प्रोपोर्शनल का फॉर्मूला होता है हमारे, ठीक है। इस पे क्वेश्चन देखते हैं हम इसमें, जैसे ये पहला ए, दूसरा बी, तीसरा सी, फोर्थ प्रोपोर्शन निकालना, ठीक है। एक्स बराबर क्या आ जाएगा इसमें हमारा, तो क्या आ गया बी चौदह है इंटू में सी कितना है चौबीस है, ए कितना हमारा बारह है, ठीक है। तो क्या आ गया बारह दूनी चौबीस और अठा चौदह दूनी अट्ठाईस, तो इसका राइट आंसर क्या आ गया बी आ गया। तो इसका क्या आंसर आ गया अट्ठाईस आ गया, ठीक है। अगला देखते हैं सेकंड वाला, एक्स बराबर में बी क्या हमारे इसमें जीरो पॉइंट बारह, सी क्या हमारे इसमें जीरो पॉइंट तीन बटे में ए क्या हमारा जीरो पॉइंट दो, ठीक है। तो इसको डिवाइड कर देंगे, छः दूनी बारह, छः आ गया, इसमें दो के बाद पॉइंट थे, इसमें एक के बाद, तो एक के बाद पॉइंट रह जाएगा ना, तो जीरो पॉइंट छः आ जाएगा हमारे। तो इन दोनों की मल्टीप्लाई कर देंगे, छः तीय अठारह, एक के बाद पॉइंट इसमें था, एक के बाद पॉइंट इसमें था, तो कितने के बाद पॉइंट आ जाएगा, दो के बाद पॉइंट आ जाएगा, एक दो, दो के बाद इसका राइट आंसर क्या आ गया सी आएगा, ठीक है। ये हमने क्या है, ये थे हमारी टाइप नंबर सेकंड, ठीक है। इसमें भी हमने बहुत सारे क्वेश्चन किया और ये सीधे डायरेक्ट फॉर्मूला बेस है, ठीक है। ये एग्जाम में आ ही जाते हैं, किसी ना किसी एग्जाम में मिलेंगे ये आपको। नेक्स्ट हमारी टाइप नंबर थ्री, दो संख्याएं नौ अनुपात ग्यारह के अनुपात में है तो दोनों संख्याओं का योग छः सौ साठ हो तो दोनों का अंतर निकालना है, ठीक है। भाई दो संख्या दे रखी है हमें, मान लो ए और बी मान लिया, ठीक है। इनका अनुपात कितना है नौ अनुपात ग्यारह, ठीक है। तो इन दोनों का सम दे रखा, मतलब कि ए प्लस में बी दिया हुआ है, कितना है छः सौ साठ है। ए माइनस बी निकालना हमें, ए माइनस बी दोनों का अंतर निकालना भी वो कितना होगा, ठीक है, ये निकालना है। एक तो हम सीधा जैसे हम नाइन टेंथ में करते तो क्या करेंगे, लेट कॉमन Ratio एक्स मान लिया, ए कितना हो गया हमारा, ए हो गया हमारा नौ एक्स, बी हो गया हमारा ग्यारह एक्स, ठीक है। ए प्लस बी दिया तो ए प्लस बी करेंगे तो कितना हो गया बीस एक्स, बीस एक्स बराबर ये निकाल सकता हूँ एक्स की वैल्यू। एक्स क्यों मानना है क्योंकि ये क्या Ratio में दी हुई है हमें, ठीक है, एग्जैक्ट वैल्यू तो दी नहीं है, Ratio में दी है, ठीक है। कॉमन Ratio हमने एक्स मान लिया, नौ एक्स प्लस में ग्यारह एक्स बराबर में कितना छः सौ साठ है, मतलब कि बीस एक्स बराबर में
मतलब
छः सौ साठ और x बराबर में छः सौ साठ बराबर बटे में बीस, जीरो से जीरो कट के कितना आ गया, तैतीस आ गया, तैतीस आ गया ना। मैंने a minus B निकालना है, तो a कितना आ जाएगा हमारा। अब इसको हम दो तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। A तो हमारा क्या आ जाएगा, नौ गुणा में तैतीस, ठीक है, नौ गुणा में तैतीस तो कितना हो गया, नौ तीन सताईस, नौ तीन सताईस और दो उनतीस, ये आ गया। B कितना आ जाएगा हमारा, ग्यारह गुणा में तैतीस, ठीक है, तो ग्यारह तीन तैतीस हासिल तीन, ग्यारह तीन तैतीस और तीन छत्तीस, ये आ जाएगा। तो ए माइनस बी निकालना, तो इन इनको क्या करेंगे, माइनस करेंगे, ठीक है, इसमें से ये माइनस कर देंगे, दोनों का अंतर निकालना ना, तो इसमें से माइनस कर देंगे, तो तेरह में से छः सात गए छः, यहाँ क्या रह गए पाँच, पाँच में से पंद्रह में से नौ गए छः, ठीक है। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा हमारा, छियासठ आ जाएगा। पर इससे क्या थोड़ा टाइम लगा, ठीक है। तो मैं सीधा डिफरेंस निकालना तो डिफरेंस ही निकालते हैं ना। देखो हमें x की वैल्यू कितनी आ गई, तैंतीस आ गई। हमें तो क्या निकालना, दोनों का अंतर निकालना, दोनों का अंतर ही दोनों का अंतर निकाल लेते हैं। अंतर क्या आ जाएगा, दोनों का Ratio का अंतर क्या आ गया, ग्यारह में से नौ गए दो आ गया, नौ अनुपात क्या था, ग्यारह था, ठीक है। तो इन दोनों का अंतर कितना आ गया, दो आ गया, ठीक है। मतलब कि दो यूनिट की वैल्यू निकालनी है हमें, दो एक्स मान रखा है, मतलब दो एक्स की वैल्यू निकालनी है। एक एक्स की वैल्यू कितनी आई है, तैंतीस आई है, मतलब दो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दो गुणा में तैंतीस आ जाएगी, ठीक है। कितने आ गए, छियासठ आ गए, यही तो आंसर आया था, ठीक है। अगर अलग अलग से पूछे तो अलग अलग से भी निकाल सकते हैं, अगर अंतर पूछे तो हम सीधा ऐसे निकाल सकते हैं। भाई अनुपात का अंतर निकाल लिया और कॉमन Ratio तैंतीस था तो दो यूनिट की वैल्यू हमें पता लग गई, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, नेक्स्ट क्वेश्चन। जैसे ये क्वेश्चन है, दो संख्याएं एक अनुपात तीन के अनुपात में है, यदि इनका योगफल दो सौ चालीस हो तो इनका अंतर निकालना है, ठीक है। तो इसका देख लेते हैं, तीन और एक कितना हो गया, चार हो गया, तो चार एक्स बराबर में कितना है, दो सौ चालीस हो गया, तो x बराबर कितना हो जाएगा, दो सौ चालीस बटे में चार, तो x बराबर छः चौका चौबीस, ठीक है, साठ आ गया। तो हमें निकालना, इनका अंतर निकालना ना, ठीक है, अंतर निकालना है, तो इन दोनों का अंतर कितना हो जाएगा, तीन में से एक गया दो, तो दो एक्स बराबर कितना हो गया, दो गुणा में साठ, तो कितना हो गया एक सौ बीस। राइट आंसर कितना आ गया, ये आ गया। मैं तो आपको समझा रहा हूँ, इससे थोड़ा टाइम लग रहा है, अगर मैं नहीं समझा रहा तो, तो कितने पाँच पाँच दस सेकंड मुश्किल से लगते मुझे करने में, ठीक है। ऐसे ही प्रैक्टिस करेंगे तो आपको भी ऐसे ही लगेगा, इतना टाइम नहीं लगेगा, पाँच सेकंड से ज़्यादा लगेंगे इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, यदि दो संख्याओं का अनुपात आठ अनुपात पाँच है, यदि बड़ी संख्या छोटी संख्या से सताइस अधिक हो तो दोनों संख्याओं का योग निकालना। ठीक है, इस बार हमें क्या दे दिया, अंतर दे दिया ना इसमें। मान ले एक संख्या दूसरी संख्या से इतनी अधिक है, मान ले एक है, मान ले ए मान लिया हमने, ए हमारा, ठीक है, एक हमारा क्या है, बी है। जो ए है बी से कितने हैं, सताइस अधिक है, सताइस अधिक है, जब तो इससे अधिक है, इसमें सताइस जोड़ेंगे जब तो इतने तो हो गया, मतलब कि A minus B, A minus B कितना दे दिया हमें, सताइस दे दिया। ठीक है, एक संख्या दूसरी संख्या सताइस अधिक है, मतलब इन दोनों का अंतर सताइस हो गया ना। ठीक है, और अंतर दिया कितना, आठ अनुपात सात, ठीक है, आठ अनुपात पाँच दिया है, तो इनका अंतर कितना हो जाएगा, तीन एक्स हो जाएगा कॉमन Ratio एक्स में, तो तीन एक्स बराबर में कितना हो गया, सताइस हो गया, और एक्स बराबर कितना हो गया, नौ हो गया। ठीक है, एक्स बराबर कितना हो गया हमारा, नौ हो गया। निकालना क्या हमें, दोनों का योग निकालना है, तो आठ और पाँच तेरह हो गया, मतलब निकालना क्या हमें, तेरह एक्स की वैल्यू निकालनी है, तेरह एक्स बराबर में तेरह गुणा में नौ, तेरह निम कितना हो गया, एक सौ सत्रह, तो एक सौ सत्रह क्या हमारा है आंसर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, दो प्राकृतिक संख्याएं तीन अनुपात पाँच के अनुपात में है तथा उनका गुणनफल दो हज़ार एक सौ साठ है तथा उनमें से सबसे छोटी संख्या क्या होगी। अब की बार क्या दे दिया, गुणनफल दे दिया। ठीक है, इन दोनों की गुणा कितनी होगी, तो तीन एक्स गुणा में पाँच एक्स बराबर क्या दिया, दो हज़ार एक सौ साठ, ये दिया आपकी बार, मतलब कि पंद्रह एक्स स्क्वायर, ठीक है, एक्स गुणा में एक्स स्क्वायर हो जाएगा दो हज़ार एक सौ साठ, तो एक्स बराबर एक्स स्क्वायर बराबर कितना आ जाएगा, दो सौ साठ बटे में पंद्रह। ठीक है, कितना डिवाइड देंगे तो पंद्रह कम पंद्रह, छः से पंद्रह चौका साठ, पंद्रह चौका साठ। ठीक है, तो एक्स स्क्वायर बराबर कितना आ गया, एक सौ चौवालीस, एक्स बराबर कितना आ जाएगा, रूट एक सौ चौवालीस, मतलब कि बारह आ जाएगा। ठीक है, एक्स की वैल्यू निकल गई हमें, कॉमन Ratio की वैल्यू निकल निकल गई। अब क्या निकालना हमें, सबसे छोटी नंबर निकालना, सबसे छोटी संख्या क्या आ जाएगी, सबसे छोटी कितनी हमारी तीन एक्स है। ठीक है, अनुपात में तीन एक्स है ना, तो क्या है सबसे छोटी क्या आ जाएगी, तीन एक्स की वैल्यू निकालनी है, तीन यूनिट की वैल्यू निकालनी है, तो तीन गुणा में बारह क्या हो गया, बारह बारह दूनी चौबीस बात ये छत्तीस, तो सबसे छोटी नंबर क्या आ गया हमारा, छत्तीस आ गया। राइट आंसर कितना आ गया इसका, ए आ गया। ठीक है, ये गुणा हो, जोड़ो, माइनस हो, ठीक है, या फिर भाग हो, तो इस तरह से हम क्वेश्चन करेंगे इनको। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, दो संख्याएं तीन अनुपात चार के अनुपात में है तथा उनका लघुत्तम समावर्तक कितना है, चौरासी है, तो सबसे बड़ी संख्या निकालनी है। आपकी बार क्या लघुत्तम समावर्तक दे दिया। ठीक है, मान लो हमारे पास क्या एक तीन एक्स है, एक तो हमारे पास तीन एक्स है, एक हमारे पास चार एक्स है, तो इनका एल सी एम कितना आएगा, क्या कॉमन है, एक्स कॉमन है, तो तीन चार, अब क्या कुछ भी कॉमन नहीं, तो एल सी एम क्या आएगा हमारा, एल सी एम आएगा हमारे इन दोनों तीनों की गुणा, ठीक है, तीन गुणा में चार गुणा में एक्स, ठीक है, तो एल सी एम कितना आया हमारा, बारह एक्स आ गया, समझ में आ गया। तो एल सी एम बारह एक्स की वैल्यू कितनी है हमारे पास, बारह एक्स बराबर में कितना है, चौरासी है, एक्स बराबर कितना आ गया, चौरासी बटे बारह, तो बारह से चौरासी, एक्स की वैल्यू सात आ गई। तो सबसे बड़ी संख्या क्या है इसमें, चार है, तो चार एक्स की वैल्यू हमें निकालनी है, चार बराबर चार एक्स बराबर चार गुणा में सात, सात सौ के अट्ठाईस, अट्ठाईस हमारे क्या आएगा, राइट आंसर आएगा। देखो एस एस सी में पूछा हुआ क्वेश्चन है, सारे जितने भी हमने क्वेश्चन लिए हैं ना सारे पिछले एग्जामों में पूछे हुए क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। जैसे ये है, यदि हजार को ए तथा बी के बी में तीन पदों में अनुपात में विभाजित किया, मतलब दिया जाता है, तो ए का ए को प्राप्त होगा, मतलब एक राशि हमारे पास हजार है, ठीक है, ए बी में तीन रेशो बी में अनुपात में बांटी है वो, मान ले ए किस अनुपात में बांटी है, तीन रेशो दो में, और है टोटल कितनी, हजार है, मतलब दोनों का जोड़ कितना हो गया, जितनी जितनी दी होगी तो हजार दी है, ठीक है। हमें ये पता करना भाई ए को कितनी मिली, ठीक है, तो दोनों का योग कितना हो गया, पाँच एक्स, तो पाँच एक्स बराबर में हजार, एक्स बराबर कितना आ जाएगा, पाँच दूनी दस, दो सौ, तो ए को कितना मिला है, ए को तीन एक्स मिला है, मतलब तीन एक्स बराबर में कितना आ गया, छः सौ। ए को कितना मिलेगा, छः सौ मिलेगा। ये भी क्या है, एस एस सी में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, छः सौ। अगला क्वेश्चन देखते हैं। जैसे ये है छः सौ चौबीस को ए बी सी के अनुपात में बांटा बांटने पर सी का भाग निकालना। क्वेश्चन ऐसे है, बस थोड़ा सा अलग कर दिया, रेलवे में आया क्वेश्चन है ये, ठीक है, रेलवे में आया हुआ है। ए बी सी का अनुपात कितना दे दिया, पहले हम सिंपली कर लेते हैं, ए बी सी कितना अनुपात में दिया, एक रेसो दो बटे में तीन बटे में चार, ठीक है। इनका एल सी एम कितना आएगा, बारह आएगा, बारह से इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो कितना आ गए, छः चार तीन। हमने पिछले उसमें देखा था ना, अगर इस तरह का अनुपात दिया हुआ तो हम इसको सिंप्लीफाई कैसे करेंगे, एल सी एम लेंगे उससे मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। वो ये ये क्या आ गया हमारा simple A ratio B ratio C आ गया। अब तीनों का जोड़ कितने में कितना है, छः सौ चौबीस है, ठीक है, मतलब कि छः एक्स प्लस में चार एक्स दस एक्स प्लस में तेरह एक्स, ठीक है। तो A plus B plus C कितना है, छः सौ चौबीस है, A plus B plus C कितना है, छः सौ चौबीस दिया हमें, और ए कितना है छः एक्स है, बी कितना चार एक्स है, तो कितना होगा दस एक्स, और दस एक्स और तीन एक्स तेरह एक्स, तेरह एक्स बराबर में छः सौ चौबीस, ठीक है, x बराबर कितना आ गया छः सौ चौबीस बटे में तेरह। ठीक है, इसको हम डिवाइड देंगे तो किस पे डिवाइड होगा, तेरह पे, तेरह चौके बावन, चार ते, तेरह अट्ठे एक सौ चार। ठीक है, अड़तालीस आ गया, एक्स वैल्यू अड़तालीस। हमें पूछी क्या है, सी का भाग पूछा है, सी को कितना मिला है, तीन एक्स मिला, मतलब तीन एक्स की वैल्यू पूछ ली, तीन एक्स तीन गुणा में अड़तालीस। ठीक है, अब इसकी क्या करेंगे हम, मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ गया, तीन अट्ठे चौबीस हासिल दो, तीन चौका बारह, बारह और दो चौदह, एक सौ चौवालीस। तो सी को कितना मिलेगा, एक सौ चौवालीस रुपये मिलेंगे। ठीक है, राइट आंसर किसका कितना आ गया इसका, ये आ गया। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम क्या है। एक धनराशि को ए बी सी डी में इस अनुपात में विभाजित किया जाता है, सी का भाग बी के भाग से इतने रुपए अधिक है, दो हज़ार पाँच सौ अस्सी रुपये अधिक हो तो ए और डी की कुल राशि बतानी है हमें। ठीक है, तो हमें क्या क्या दिया है, ये अनुपात दिया हुआ है और बी का सी का भाग बी के भाग से इतना अधिक है, मतलब सी है कितना है नौ एक्स है और बी है हमारा पाँच एक्स चार एक्स है, तो कितना अधिक होगी, मतलब कि नौ एक्स माइनस चार एक्स कितना अधिक हो गया, दो हज़ार पाँच सौ अस्सी हो गया। पाँच एक्स बराबर में सीधा ही कर सकते हैं हम, नौ में से चार गए पाँच एक्स बराबर में कितना हो गया, ये हो गया। तो पाँच एक्स को पाँच से डिवाइड करेंगे, पचास पचास पच्चीस, पाँच एकम पाँच, तीन पाँच के तीस, पाँच सौ बारह। निकालना क्या है, ए और डी का कुल, ए और डी की कुल राशि निकालनी। ए की तीन भाग है, ए का हमारे पास तीन भाग है, डी का हमारे पास दस भाग है, मतलब दोनों को कितना हो गया, तेरह एक्स हो गया। तेरह एक्स की वैल्यू निकालनी है, तेरह गुणा में पाँच सौ सोलह। ठीक है, इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगी, तेरह छिक अठहत्तर हासिल सात, तेरह कम तेरह और सात बीस हासिल दो, तेरह पंजे पैंसठ और दो सड़सठ। ठीक है, क्या आएगा इसका राइट आंसर, सी आएगा। ठीक है, तो हमने बहुत सारे क्वेश्चन किए अभी, सार जिस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं ना एग्जाम में हम सारे क्वेश्चन करेंगे। तो इसका राइट आंसर क्या आ गया, सी आ गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। ये क्वेश्चन है जैसे ए बी तथा सी में रुपए दस हजार पचास को इस प्रकार में विभाजित किया जाता है कि ए का भाग बी तथा सी के संयुक्त भाग का कितना है, दो बटे पाँच हो, तो ए को कितना मिलेगा ये निकालना हमें। मतलब ए का जितना ही भाग होगा ना, ए बराबर में कितना भाग होगा, बी और सी के संयुक्त भाग मतलब दोनों के जोड़ का कितना भाग होगा, का मतलब गुणा हो गया तो कि दो बटे पाँच होगा। ठीक है, ये हमें दिया है। और A plus B plus C कितना दिया हमें, A plus B plus C, ये हमें एक हज़ार पचास दिया, ठीक है। अब इसको क्या करेंगे हम, मल्टीप्लाई में है ना, ये डिवाइड में ले आएंगे, तो ए बाई में बी प्लस सी दो बटे में पाँच हो गया, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया, ए अनुपात बी प्लस में सी का अनुपात कितना दे दिया हमें, दो अनुपात पाँच दे दिया, ठीक है, इतना दिया हमें। तो हमें इन तीनों का सम निकालेंगे अगर, ए प्लस में बी प्लस सी का अनुपात, इन दोनों का सम कितना हो गया, सात एक्स हो गया। तो इसका मतलब क्या हो गया हमारे पास, सात एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, सात एक्स बराबर में कितना हो गया हमारे पास, एक हज़ार पचास हो गया, ठीक है। सात एक्स पता लग गया ना कहाँ से आया, A plus B plus C, तो सात एक्स, ठीक है। तो एक्स बराबर कितना आ गया, इसको डिवाइड दे देंगे, सात एकम एक हज़ार पचास डिवाइड बाय में सेवन, तो सात एकम सात, तीन सत पंजी पैंतीस, डेढ़ सौ आ गई। एक्स की वैल्यू क्या निकालनी है हमें, मतलब निकालना क्या हमें, ए की वैल्यू निकाली, एक ए को कितना भाग मिल रहा है, दो एक्स का, ठीक है। तो इसको क्या करेंगे, दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आ गया, तीन सौ। राइट आंसर कितना आ जाएगा हमारा, तीन सौ आ जाएगा। ये भी एस एस सी में पूछा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, एस एस सी में आया हुआ क्वेश्चन है ये भी। अगला क्वेश्चन।
आज हमने टाइप नंबर तीन देखी है, ठीक है। इसमें इस टाइप में जिस जिस तरह के क्वेश्चन आ सकते थे ना, हमने सारे किए हैं। जिस तरह के क्वेश्चन इस टाइप में आ सकते हैं हमने हर तरह का क्वेश्चन लिया है। और टाइप नंबर दो में भी हमने जिस तरह के क्वेश्चन आ सकते थे वो लिए थे। लास्ट तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक और सब्सक्राइब चैनल को जरूर कीजिए और शेयर भी कीजिए अपने सभी फ्रेंड्स में।